क्लास टेंथ का मैथ्स का चैप्टर नंबर 15 जिसका नाम है Probability, इस चैप्टर के एग्जाम्पल नंबर 4 को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Chapter 15 का एग्जाम्पल नंबर 4 सॉल्व करते हैं। One card is drawn from a well shuffled deck of 52 cards. देखो डेक ऑफ कार्ड्स का मतलब होता है पैक ऑफ कार्ड्स, जिसके अंदर टोटल 52 कार्ड्स होते हैं। अब 52 कार्ड्स में से किसी एक कार्ड को रैंडमली ऐसे उठाया गया है। Calculate the probability that the card will be an ace. Question के दो पार्ट्स हैं, पहले फर्स्ट पार्ट को डिस्कस करते हैं। आपसे अब ये पूछा जा रहा है कि 52 कार्ड्स के पैक में से कोई एक कार्ड उठाया गया है तो कितने परसेंट चांस है कि वो वाला जो कार्ड है वो एस होगा। देखो पहले तो ना आपको कार्ड्स का जो बैकग्राउंड है वो अच्छे से क्लियर होना चाहिए। जो कार्ड्स का पैक होता है ना उसके अंदर टोटल 52 कार्ड्स होते हैं। 52 में से 26 कार्ड्स होते हैं जो कि रेड कलर के होते हैं और जो बाकी के 26 कार्ड्स हैं वो ब्लैक कलर के होते हैं। ये जो 26 रेड कलर के कार्ड्स हैं ना ये फर्दर आगे दो कैटेगरीज में डिवाइडेड होते हैं। 13 कार्ड्स होते हैं हार्ट्स के, 13 कार्ड्स होते हैं डायमंड्स के। आपने ऐसे याद रखना है, जो हार्ट है वो रेड कलर का होता है ना, और हार्ट को पसंद है डायमंड तो वो भी रेड कलर का होता है। 13 कार्ड्स हार्ट के होते हैं, 13 कार्ड्स डायमंड्स के होते हैं। ये जो 26 ब्लैक कलर के कार्ड्स हैं इसमें से 13 स्पेड्स के होते हैं और बाकी के जो 13 है वो क्लब्स के होते हैं। स्पेड्स और क्लब्स ये दोनों ब्लैक कलर के होते हैं, हार्ट्स और डायमंड्स ये रेड कलर के होते हैं। अब ये वाले जो 13 कार्ड्स है ना उसमें जो सबसे पहला कार्ड होता है वो होता है एस। 1 नहीं होता, 1 को एस बोला जाता है। फिर आगे 2 से लेकर 10 तक ये होते हैं सारे नंबर्ड कार्ड्स, और उसके बाद 10 के बाद 11, 12 और 13 को जैक, क्वीन और किंग से रिप्रेजेंट करते हैं। मतलब 11, 12 और 13 नहीं बोलते, जैक, क्वीन और किंग बोलते हैं। क्लियर हुआ? हर एक कार्ड ना 4 बार होता है। जैसे एस 4 होंगे, एक हार्ट वाला होगा, एक डायमंड का, एक स्पेड्स का और एक क्लब का। जिस कार्ड के ऊपर 2 लिखा हुआ है ना वो भी 4 होंगे, एक पे हार्ट होगा, एक डायमंड, एक स्पेड्स और एक क्लब। क्वींस भी 4 होती हैं, एक हार्ट की, एक डायमंड की, एक स्पेड्स की और एक क्लब की। किंग्स भी 4 होंगे, एक हार्ट का, एक डायमंड का, एक स्पेड्स का और एक क्लब का। क्लियर हो गया? हर एक पत्ता, हर एक कार्ड जो होता है ना वो 4 बार होता है, 4 बार होता है। एक बार उसके ऊपर हार्ट बना होता है, एक बार डायमंड, एक बार स्पेड और एक बार क्लब्स। इतना क्लियर हो गया? आपको पहले ये सारा अच्छे से पता होना चाहिए, तभी फिर आप कार्ड्स वाला कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। अब फर्स्ट पार्ट में पूछ रहे हैं कि एस आने की Probability क्या होगी। एस कितने होते हैं? 4 एस होते हैं, हर एक कार्ड 4 बार होता है। तो एस आने की Probability है 4/52। टोटल 52 कार्ड्स हैं, उसमें से 4 एस हैं, डिवाइड करके 1/13 आ जाता है। ये हमारा फाइनल आंसर है। सेकंड पार्ट में कह रहे थे नॉट बी एन एस। जो कार्ड आप निकालोगे ना वो एस नहीं होना चाहिए। एस को छोड़ के कोई भी और कार्ड हो चलेगा, एस नहीं होना चाहिए।
तो फोर एसेस होते हैं, उनको हटा दो तो बाकी के जो 48 कार्ड्स हैं वो हमारे फेवरेबल ऑप्शंस हो जाते हैं। तो probability of getting a card which is not an ace वो हो जाएगा 48 अपॉन 52, डिवाइड करके 12 अपॉन 13 आता है, तो ये हमारा फाइनल आंसर है। एस कितने होते हैं? फोर होते हैं। किंग्स कितने होते हैं? फोर। क्वींस कितनी होती हैं? फोर। जैक कितने होते हैं? फोर। कितने ऐसे कार्ड्स होते हैं जिन पे टेन लिखा होता है? फोर। हर एक कार्ड ना चार बार होता है, एक बार हार्ट का, एक डायमंड का, एक स्पेड्स का और एक क्लब का। क्लियर हुआ?